हेलो भाई लोग, I hope you all are doing well and स्वागत है आप सभी का आपके अपने चैनल mohh 4 all में। और 23 मई को mad max series की एक spin off movie Furiosa a Mad Max saga release हुई, जो मैंने देखी हिंदी डब में, जिसके बाद ये कह सकता हूँ कि इसका हिंदी डब तो काफी सही था। एंड अगर आप mad max series को फॉलो करते आए हो तो Furiosa तो देखनी पड़ेगी ही, और अगर ये मूवी देखने वाले हो तो इस वीडियो को एंड तक देखना ताकि थोड़े पैसे बचा सको। बाकी Furiosa a Mad Max saga prequel है mad max series में अब तक आई सभी मूवीज का, जो कहानी बताती है Furiosa की, जिसमें पता चलता है कि कैसे एक छोटी बच्ची अपने पूरे परिवार और साथियों से दूर हो जाती है और इसको बचाने आई इसकी मां को भी मार दिया जाता है एक विलन डिमेंटस के कहने पर, जिसके बाद डिमेंटस को मारकर अपनी मां का बदला लेना और अपने घर वापस लौटना Furiosa का मकसद बन जाता है। जिसमें सबसे पहले तो Furiosa डिमेंटस से अपनी मां का बदला लेती है, लेकिन जान से मारकर नहीं, एक बिल्कुल ही अलग तरह से टॉर्चर करके, और फिर मौका मिलते ही निकल जाती है। जिसके बाद की पूरी स्टोरी डायरेक्ट कनेक्ट होती है mad max की बाकी मूवीज से। अब ये वाला पार्ट पहले वाले पार्ट्स के कंपैरिजन में कैसा है तो इस पर यही कहूंगा कि इसके पहले पार्ट्स ज्यादा बेटर हैं, क्योंकि इस वाले पार्ट की स्टार्टिंग अच्छी है, मिड पोर्शन भी अच्छा है, स्पेशली एक फाइट है जो ट्रक पर होती है वो तो बहुत ज्यादा अच्छी है, बट लास्ट के 40-45 मिनट बहुत ज्यादा चीजी एंड स्ट्रेची लगे मुझे, जिसका रीजन बस इतना सा है कि इन्होंने लास्ट में ये दिखाने की कोशिश करी है कि Furiosa कैसे डिमेंटस को तड़पा रही है और कैसे डिमेंटस इससे अपनी मौत की भीख मांग रहा है, लेकिन सच में वो चीज बिल्कुल ही फेल रही just because of the dialogues, क्योंकि mad max की पूरी series is all about action, but last का वो आधा घंटा बिना एक्शन के दिखाना मूवी से उसको बिल्कुल अलग बना देता है। और डिमेंटस का मौत की भीख मांगने वाला सीन भी बहुत फीका सा था। एंड जब आपने स्टार्टिंग इतनी अच्छी करी फुल एक्शन के साथ में एंड पूरी मूवी भी बहुत अच्छे पेस के साथ दिखाई, तो व्यूअर्स की यही उम्मीद होती है कि लास्ट में उसको कुछ अच्छा देखने को मिले, लेकिन यहाँ ऐसा नहीं होता। हालांकि जिस यूनिक वे से Furiosa ने डिमेंटस से आखिरी में बदला लिया वो चीज न्यू थी, लेकिन उसके पहले का पूरा सेक्शन थोड़ा बोरिंग सा था। लेकिन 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 लास्ट का आधा घंटा हटा दिया जाए तो बाकी मूवी के अंदर बहुत कुछ है जो आपको इंप्रेस करे, जैसे कि इसके कलर्स, इसकी वर्ल्ड बिल्डिंग जो इस पार्ट के अंदर बिल्कुल स्क्रैच से दिखाई है, एंड स्पेशली इसका वो एक 10 मिनट का ट्रक वाला एक्शन सीक्वेंस जिसमें बहुत सारे प्रैक्टिकल एलिमेंट्स का भी यूज किया गया है, जो देखने में भी बहुत अच्छा लगता है। बाकी स्टार्टिंग में भी एक छोटा सा चेजिंग सीक्वेंस है जो करीब करीब 30 मिनट तक का है, जहां पर हैंड टू हैंड कॉम्बैट तो नहीं है, लेकिन वो इतना पोटेंशियल रखता है कि आपका इंटरेस्ट मूवी में शुरुआत से बनाकर ये सोचने पर मजबूर करता है कि ये सब क्यों हो रहा है एंड आगे क्या होने वाला है, और इसी वजह से मूवी से आपकी कुछ एक्सपेक्टेशंस भी बन जाती है जो एंड में आकर टूट जाती है। तो मेरे पॉइंट ऑफ व्यू से अगर आप mad max के हार्डकोर फैन हो एंड स्टार्टिंग से इसे फॉलो कर रहे हो तो आप हॉल में जाकर ये मूवी देख सकते हो, लेकिन अगर आपने इसका कोई पार्ट नहीं देखा एंड बस एंटरटेनमेंट के हिसाब से इसे देखने की सोच रहे हो तो मत जाना, थोड़े टाइम में OTT पर आ जाएगी तब देख लेना। बट हॉल में जाओगे तो इसका BGM and बीच बीच में गाड़ियों का जो साउंड यूज हुआ है वो शायद आपको एक्साइट करे, तो चॉइस आपकी है। लेकिन अगर आपने ये मूवी देख ली है तो कमेंट करके जरूर बताना कि आपको कैसी लगी। बाकी जल्दी ही मिलते हैं अगले वीडियो में, only on Mohh 4 all.